नमस्कार दोस्तों, Stock Market Studies में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं फिर से आपके सामने कुछ इंपॉर्टेंट कंपनी का अपडेट शेयर करने वाला हूँ, तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लेना, क्योंकि इस वीडियो के अंदर मैं कुछ इंपॉर्टेंट कंपनी का अपडेट ही नहीं, कुछ ऐसे हिडन पॉइंट्स भी आपके साथ शेयर करूंगा जो आपको बहुत हेल्प करेगा इस सारे कंपनीज के बारे में ज़्यादा जानकारी पाने के लिए। तो सबसे पहले मैं डिस्कशन करूंगा HDFC bank के बारे में। तो बेसिकली HDFC bank, अ, सिर्फ नहीं, सारे के सारे बैंक सेक्टर में कंटिन्यूसली करेक्शन का माहौल देखने को मिला, क्योंकि लगातार यूएस मार्केट से जो खबर आ रहा है, क्योंकि जो इंटरेस्ट रेट है यूएस मार्केट में इंटरेस्ट रेट को कम करने किया मतलब किया जाएगा, तो इस तरीके से कुछ अपडेट्स आ रहा है। साथ ही साथ, अ, जप-, जापान ने एक बहुत बड़ा अनाउंसमेंट किया कि उसका जो इंटरेस्ट रेट, अ, आज तक नहीं बढ़े थे, वो फाइनली इंटरेस्ट रेट बढ़ाएंगे। तो ये कुछ ग्लोबल मार्केट में नेगेटिव न्यूज़, अ, के होने के चलते हुए, मतलब, अ, नेगेटिव न्यूज़ होने के कारण, साथ ही साथ देखा जाए तो और, उम, यू-, और यूक्रे-, यूक्रेन के साथ, सॉरी, अ, इसराइल के साथ ईरान के जो युद्ध भी स्टार्ट होने वाला है, इस तरीके से कुछ वॉर सिचुएशन क्रिएट हो रहा है। तो ये सारे कारण के वजह से मार्केट में एक नेगेटिव सेंटीमेंट क्रिएट हुआ है, सर इंडियन मार्केट में नहीं, ऑल ओवर ग्लोबली मार्केट में। हाँ, मुझे बहुत सारे दोस्त ये भी कमेंट्स किया कि सर इंडियन मार्केट में कुछ खराबी है? बिल्कुल नहीं, इंडियन मार्केट तो ठीक ठाक है, इसमें कोई भी नेगेटिविटी अभी भी इशू नहीं है। सर ग्लोबली मार्केट के ऊपर प्रेशर है, उसी के कारण मार्केट गिरते चले जा रहा है। तो देखिए, इसके लिए बहुत सारे लोग, आ, मतलब बहुत बड़ा चिंता में है, क्योंकि पोर्टफोलियो अभी रेड हो रहा है, तो इसके लिए बहुत लोग टेंशन में है। तो मैं इसके लिए बता दूं, आज इस तरीके से हालत पता मतलब फर्स्ट टाइम नहीं हुआ है, बहुत बार हो चुके हैं, बहुत बार इस तरीके से हालत आपको देखने को मिलेगा। तो फर्स्ट टाइम इस तरीके से हालत आपको देखने को नहीं मिला है, बहुत बार हो चुके हैं। तो उसके बाद मार्केट लाइफ टाइम हाई को भी ब्रेक किया था, आज थोड़ा सा करेक्शन हुआ है। इसके लिए आपको ज़्यादा चिंता करने का जरूरत नहीं, क्योंकि मार्केट के बारे में बात करूँ तो कंपनी, आ, हर कंपनी करेक्शन में है, तो फिर से जब मार्केट भागेंगे तो इस कंपनी भी भागता हुआ देखने को मिलेगा। तो HDFC bank के ऊपर मैं पहले आपको बता दूं कंपनी का रिजल्ट, जिसके ऊपर आशा किया जा रहा था कि रिजल्ट इस बार अच्छा आएगा, तो अच्छा भी आया, बहुत शानदार रिजल्ट देखने को मिले, क्योंकि रेवेन्यूज का एक अलग लेवल का ग्रोथ यहाँ पे देखने को मिला है। तो रेवेन्यूज का बढ़ना, उसके साथ साथ एक्सपेंस और इंटरेस्ट को, अ, यहाँ पे कंपनी कंट्रोल में रखना, उसके बाद, अ, जो नेट प्रॉफिट है वो देखेंगे तो करीबन 17,000 करोड़ के आसपास नेट प्रॉफिट देखने को मिला। हाँ, दिक्कत वाला बात कहाँ पे है कि कंपनी जिस तरीके से आशा कर रहे थे कि company year of year basis का रिजल्ट भी अच्छा करेगा and quarter of quarter basis का भी रिजल्ट अच्छा करेगा, मगर हुआ कुछ उल्टा। यहाँ पे क्वार्टर क्वार्टर बेसिस का रिजल्ट अच्छा नहीं हुआ और यही कारण की वजह से शेयर में एक प्रेशराइज बनता हुआ देखने को मिले। और एक चीज़ को नोटिस करना, कंपनी का जो इस बार रिजल्ट आया उसमें प्रोविजन जो देखने को मिला, अगर प्रोविजन के बारे में बात करूँ तो कंपनी के जो प्रोविजन पिछले साल में था 2860 करोड़ के आसपास और पिछले क्वार्टर्स में था करीबन 13,500 करोड़, तो इस बार बना 2,600 करोड़, मतलब एक अलग लेवल का प्रोविजन का कंपनी कंट्रोल में रखा। एक ऑब्वियसली गुड पॉइंट्स है, क्योंकि जितना प्रोविजन कम होगा उतना ही उस कंपनी में ग्रोथ होने का चांसेस बढ़ जाएगा। और एक चीज़ आपको देखना पड़ेगा वो है एनपीए।
अगर नेट एनपीए के परसेंटेज वाइज देखूँ तो देखिए यहाँ पे थोड़ा सा गड़बड़ी कंपनी कर चुके हैं, क्योंकि पिछले साल में पॉइंट थ्री जीरो परसेंट के आसपास एनपीए था और पिछले क्वार्टर्स में पॉइंट थ्री थ्री परसेंट का एनपीए था और इस बार पॉइंट थ्री नाइन परसेंट के आसपास एनपीए देखने को मिले। तो एनपीए का जो परसेंटेज है तो कुछ इस तरीके से नज़रिए में देखने को मिले, जो एनपीए का परसेंटेज मुझे लगता है जो सिचुएशन वाइज है उस हिसाब से देखा जाए तो कंपनी के ऊपर यहाँ पे थोड़ा सा प्रेशराइज बनता हुआ देखने को मिले और यही प्रेशराइज के कारण कंपनी के ऊपर एक जो डेटा अपडेट है वो डेटा अपडेट में यही बता रहा है कि कंपनी के ऊपर एक प्रेशराइज बनता हुआ देखने को मिले। उस प्रेशराइज को कंपनी को कंट्रोल करके आगे बढ़ने के लिए टाइम लगेगा, क्योंकि कंपनी की अगर चार्ट पैटर्न्स को देखें तो कंटिन्यूसली एक सेल मोमेंटम देखने को मिला, क्योंकि वही लेवल से सेल हो रहा है जो कंपनी के लिए एक strongly resistance and strongly supply zone था, मतलब रेजिस्टेंस कम सप्लाई जोन था, क्योंकि यहाँ से ही कंपनी के ऊपर बिग फॉल देखने को मिले। और यहाँ पे भी एक बार नहीं दोबारा कोशिश किए थे, उस वहाँ से भी बिग फॉल देखने को मिले। थर्ड टाइम कोशिश किया उसको ब्रेक करने का, उसके बाद क्रैश हो गया। क्योंकि जब जिस दिन मेरा यहाँ पे टारगेट हुआ कप विद हंड्रेड पैटर्न्स का, जब मैंने इस कुछ इस तरीके से एंट्री लिया था और इस टारगेट का जब हुआ तब मुझे ये देखने को मिला कि टारगेट होने के बाद अगर इसके ऊपर कोई ग्रीन कैंडल से क्लोजिंग होता, नेक्स्ट कैंडल ग्रीन कैंडल से ऊपर क्लोजिंग होता, तो मैं ज़रूर यहाँ पे कुछ डिसीजन पॉजिटिव लेता। मगर हुआ कुछ उल्टा, ऊपर साइड से रेड करना बढ़ना स्टार्ट हो गया। मतलब बायर जब भी इस लेवल तक लेके गए और उसके बाद टारगेट होने के बाद ही सेलर एक्टिवेट हो गया, तो सेलर कंटिन्यूसली इसके ऊपर सेलिंग किया। तो इसलिए मैं बार बार बोलता हूँ, जब भी आप कोई स्विंग बेसिस में काम करते हैं, जहाँ पे आपका टारगेट है उस टारगेट के ऊपर आप आपके डिसीजन जरूर लीजिएगा, क्योंकि आपको लग रहा होगा कि बहुत ऊपर जाएगा, शायद एक दो कंपनी आपको बहुत ऊपर तक लेके चले जाए, मगर बाकी कंपनीज में ऊपर आपको हालत ख़राब होता देखने को मिलेगा। इस चीज़ों को पहले समझना पड़ेगा, उसके बाद आपको काम करना होगा। तो मुझे लगता है जो जो डेटा अपडेट है वो मैं आपके साथ शेयर किया हूँ। तो रिकवरी होने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, क्योंकि रिकवरी होने का कोशिश तो कर रहे थे, मार्केट में नेगेटिव न्यूज़ आने के कारण कंपनी के ऊपर एक करेक्शन का माहौल देखने को मिला। बाकी आपकी क्या राय है जरूर मुझे कमेंट्स करके बताना। नेक्स्ट जो कंपनी है उसका नाम है रिलैक्सो फुटवेयर्स। देखिए रिलैक्सो फुटवेयर्स के ऊपर भी क्वार्टरली रिजल्ट आ चुके हैं और जिसका मैं आशा कर रहा था कि क्वार्टरली रिजल्ट इस बार अच्छा आएगा, मगर हुआ कुछ उल्टा। आप देख सकते हैं कंपनी का सेल्स पिछले सालों में जो सेल्स था उससे सेल्स यहाँ पे बढ़ता हुआ देखने को मिले। मतलब सेल्स का जो डेटा है उस डेटा के हिसाब से कंपनी के जो सेल्स है वो थोड़ा सा बढ़ चुके हैं ईयर ऑफ ईयर बेसिस में, क्वार्टर क्वार्टर बेसिस में ज़्यादा हुआ। इसको देखकर खुश मत हो जाना, क्योंकि कंपनी का जो एक्सपेंस है, एक्सपेंस का अगर डेटा देखूँ तो कंपनी के एक्सपेंस पिछले सालों में जो एक्सपेंस था उससे कई गुना ज़्यादा एक्सपेंस बढ़ चुके हैं और एक्सपेंस बढ़ने के कारण कंपनी का जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट, कंपनी का जो नेट प्रॉफिट वो थोड़ा सा यहाँ पे घटता हुआ देखने को मिले, क्योंकि 56 से डायरेक्टली 44 करोड़ बन चुके हैं। तो जो टोटल ओवरऑल इस कंपनी के जो नेट प्रॉफिट है वो कुछ वीकनेस के हिसाब से देखने को मिला है। तो बाकी इस कंपनी के ऊपर जो आशा किया जा रहा था कि इस बार भी रिजल्ट अच्छा आएगा, मगर अच्छा आया नहीं, क्योंकि मैनेजमेंट ने खुद कहा कि 2025 से पहले इस सेक्टर में मतलब खुद के जो बिजनेस है उस बिजनेस का जो ग्रोथ है वो ग्रोथ नहीं होगा, क्योंकि जो डिमांड है मार्केट में, जो प्रोडक्ट का डिमांड है उसको फुलफिल करने में 2025 तक लग जाएगा। तो मैनेजमेंट का ये डिसीजन शायद कंपनी के ऊपर अभी झटका जरूर देंगे, क्योंकि जब तक कंपनी का रिजल्ट अच्छा नहीं हुआ, जब तक कंपनी का बिजनेस अच्छा नहीं चल रहा है, तो उसके ऊपर तो एक इम्पैक्ट आएगा। उसके साथ साथ कंपनी इस बार कर्जा भी ज़्यादा ले लिया, क्योंकि 165 करोड़ के आसपास कर्जा था, अभी 205 करोड़ के आसपास मतलब 205 करोड़ के आसपास कर्जा देखने को मिला, तो कर्जा बढ़ गया। उसके साथ साथ एक चीज़ और भी नोटिस करेंगे, कर्जे के बढ़ने के साथ साथ company C W I P business के ऊपर अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट तो किए जा रहे थे लास्ट क्वार्टर्स में, मतलब लास्ट टाइम ऑफ पीरियड में कंपनी के ऊपर सी डब्ल्यू I P के ऊपर इन्वेस्टमेंट भी कम हो गया। तो कुछ वीकनेस पॉइंट यहाँ पे देखने को मिला, जो वीकनेस पॉइंट कंपनी को आगे बूस्ट करने के लिए काफ़ी है, जर्नी करने के लिए काफ़ी है। तो बाकी एज ए इन्वेस्टर, प्रमोटर से लेकर F S D S public, हर किसी के पास इन्वेस्टमेंट देखने को मिला है। तो इस कंपनी के ऊपर मैं ऑब्वियसली पहले से ही निवेश करके रखा हूँ। हाँ, मेरा कुछ इन्वेस्टमेंट है, अभी तक मेरा कोई आ, देखा जाए तो ट्रेडिंग पर्पस में जो कोई भी अगर ट्रेड बने तब मैं ट्रेड लूँगा। तो फिलहाल के लिए मुझे कोई ट्रेड्स देखने को नहीं मिला, क्योंकि जो पैटर्न्स बना था शोल्डर, उसके बाद बिग हेड, उसके बाद तीन बार शोल्डर बने और फाइनली क्रैश हो गया। मतलब तीन बार शोल्डर बनने के बाद ऊपर जाना चाहिए था, ऊपर ना जाकर कंपनी डायरेक्टली नीचे आ गया, मतलब एक बिग क्रैश यहाँ पे देखने को मिला। अभी 200 डेज मूविंग एवरेज के नीचे कंपनी ट्रेड कर रहा है, इसका मतलब यहाँ पे कंपनी के ऊपर एक प्रेशराइज बनता हुआ देखने को मिलेगा। क्योंकि आप ध्यान से देखना इस चीज़ों को कि जब जब 200 डेज मूविंग एवरेज के ऊपर चलता था वो ऊपर ही था, जब नीचे आना स्टार्ट हुआ ऊपर जाने का कोशिश तो कर रहा है मगर उसको ब्रेक नहीं कर पा रहा है। आप खुद ही देख लीजिए, जब यहाँ से ऊपर जाने का कोशिश किया, यहाँ पे भी रिटेस्ट किया, फिर से ऊपर जाने का कोशिश किया, यहाँ से भी रिटेस्ट किया। मतलब जो लोअर साइड का इसका रेंज है वो seven hundred fifteen one fifty one rupees का इस लेवल तक आने का चांसेस है। बाकी आपके क्या राय है जरूर मुझे कमेंट्स करना, क्योंकि मेरे पॉइंट ऑफ व्यू मैं आपके साथ शेयर किया हूँ। देखिए, मैं कोई आपको रिकमेंडेशन किसी कंपनी के ऊपर नहीं करता हूँ, मेरा काम है आपको चीज़ों को मे-, मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से आपके साथ शेयर करना। आपका काम है उसको वेरीफाई करके आपके SEBI registered एडवाइजर के साथ बातचीत कर, करके ही काम करना। तो नेक्स्ट जो कंपनी है उसका नाम है HCL technologies limited. Basically HCL technologies limited के ऊपर भी थोड़ा सा हालत थोड़ा सा चेंजेस देखने को मिला, क्योंकि जिस तरीके से हमेशा आशा किया जा रहा था कि रिजल्ट इस बार भी अच्छा आएगा, मगर आईटी सेक्टर में कुछ खास परफॉर्मेंस इस बार देखने को नहीं मिला। क्योंकि आप यहाँ पे देख सकते हैं 26,200 करोड़ से 28,000 करोड़ के आसपास कंपनी का सेल्स देखने को मिले। मतलब कंपनी के जो सेल्स का डेटा है वो 26,000 से 28 बने, इसको देखकर आप शायद खुश हो जाएंगे। मगर कंपनी क्वार्टर्स क्वार्टर्स में सेल्स को ब्रेक नहीं कर पाए, मतलब सेल्स का जो डेटा है उसको चेंज नहीं कर पाए। तो यहाँ पे एस्टीमेट जो था उस एस्टीमेट को कंपनी बीट नहीं कर पाए और एस्टीमेट बीट ना होने के कारण कंपनी के ऊपर एक प्रेशराइज बनता हुआ देखने को मिलेगा। तो कंपनी एक्सपेंस को मिटाने के बाद नेट प्रॉफिट जो है, देखिए पिछले साल में जो नेट प्रॉफिट था उससे ज़्यादा इस बार नेट प्रॉफिट हुआ और पिछले क्वार्टर्स में जो नेट प्रॉफिट था उससे भी ज़्यादा इस बार नेट प्रॉफिट हुआ। तो जो कंपनी सेल्स कम कर रहा था उसका प्रॉफिट कहाँ से ज़्यादा हो गया? एक्चुअली कंपनी डबल इस बार क्या किया, आदर्श इनकम से जनरेट किया, आदर्श इनकम से प्रॉफिट किया। अगर आदर्श इनकम का प्रॉफिट कम होता तो कंपनी के ऊपर एक प्रेशराइज जरूर बन जाते। तो बेसिकली इस कंपनी के ऊपर मैं ऑब्वियसली पॉजिटिव हूँ, क्योंकि चाहे कुछ भी प्रॉफिट एंड लॉस में चेंजेस आए, HCL टेक इंडिया के थर्ड लार्जेस्ट कंपनी है और एक आईटी दुनिया में एक बहुत बड़ा प्रेजेंस रखते हैं, तो इस कंपनी के ऊपर फोकस होना चाहिए। बाकी आ, इस कंपनी के ऊपर एज ए इन्वेस्टर, प्रमोटर के बाद F S D S public हर किसी के पास इन्वेस्टमेंट है। म्यूचुअल फंड के पास साढ़े आठ परसेंट, एफ एस के पास साढ़े अठारह परसेंट का होल्डिंग्स देखने को मिलेगा। अभी एचसीएल टेक के चार्ट पैटर्न्स के बारे में बात करूँ तो कंपनी ने एक शोल्डर क्रिएट किया, उसके बाद बिग हेड क्रिएट किया, आ, मतलब बिग हेड अभी तक क्रिएट हुआ नहीं, तो जब क्रिएट होगा तो मैं इसके ऊपर ज़रूर मैं कुछ डिसीजन लेने से पहले आपके साथ शेयर करूँगा। तो जब भी कोई पैटर्न्स बनेगा तो उस पैटर्न्स के ऊपर मैं ज़रूर कंटिन्यू करने के लिए सोचूंगा। तो नेक्स्ट जो कंपनी है उसके बारे में बात करूँ, उसका नाम है E I H associate hotels limited. Basically एक छोटा सा कंपनी है और कंपनी इसके ऊपर अपडेट यही है कि कंपनी BONUS देने जा रहा है। तेरह तारीख को आपको एक के बदले एक शेयर BONUS देने वाला है। तो जो लोग BONUS पाना चाहते हैं एक बार डीपली रिसर्च करें, उसके बाद काम करें। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you.